हाय बायो रीडर्स, मैं हूं नैना और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मधुमक्खी के बारे में, honey bee के बारे में, जो कि प्रोड्यूस करता है liquid gold. Liquid gold mean honey. तो चलिए शुरू करते हैं। इसके बारे में पहले हम लोग इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जान लेते हैं कि जो मधुमक्खी है, honey bee, उसको ग्रीक माइथोलॉजी, इजिप्शियन माइथोलॉजी के हिसाब से माना जाता है कि वो सूरज के देवता के टीयर से निकले हैं, मीन आंसू से निकले हैं। सूरज के देवता के आंसू से निकले हैं मधुमक्खी। ये ग्रीक माइथोलॉजीज भी बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं और मुझे तो बहुत ही ये परियों की कहानी की तरह लगते हैं। तो ये जो मैंने यहाँ पिक्चर दे दिया है, ये उनके सूर्य के देवता का पिक्चर है, जिन्हें वो लोग रा बोलते हैं। तो ये वो है। नेपोलियन वन जो थे फ्रांस के राजा, वो अपने गवर्नमेंट के सिंबल के हिसाब से मधुमक्खी को यूज़ करते थे। शायद उन्हें मधुमक्खी फैसिनेटिंग लगता होगा। और हमारे एंशंट इंडिया में भी हमेशा से ये दीर्घायु के लिए जाना जाता है और ऐसा माना जाता था पहले कि अगर आप मधु खाएंगे तो आप मधु की तरह ही मीठा बोलेंगे। और हमारे हिंदू रिलीजियस पूजा में भी जो चरना अमृत यूज़ होता है, उसमें भी पांच में से एक जो इंग्रेडिएंट है वो हमारा honey ही है, मधु है। अब इंट्रोडक्शन ऑफ honey bee, इसका साइंटिफिक जो नेम है वो है एपीस एसपी। एसपी मीन बहुत सारे स्पेसिफिक नेम भी इसके हैं, इसीलिए सबको एक साथ हम लोग एसपी बोलते हैं। तो एपीस जो है इसका साइंटिफिक नेम है, एपीस जेनस के अंडर में ये लोग आते हैं। और ये इनका फाइलम जो है वो आर्थ्रोपोडा है। जितने भी इंसेक्ट्स हैं जैसे मक्खी, मच्छर, ये उनकी प्रजाति का ही है। आ, उनके फाइलम सब सेम है, जिसका नाम है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा लास्ट वाला ये है। इसके इंडिया में तो इसके सेवन से इलेवन स्पीसीज पाए जाते हैं, जिसमें से एपीज मेलीफेरा और एपीज सेराना जो है वो मधु के कल्चर के लिए यूज़ किया जाता है। और इसका जो origin हुआ था वो हुआ था साउथ एशिया में और साउथ ईस्ट एशिया में। honey bee को लेकर जो पढ़ते हैं उस पढ़ाई को बोला जाता है mellitology. Mean study of honey bee is known as mellitology. And apiary उस जगह को कहते हैं जहाँ पे honey bee कल्चर के लिए रखा जाता है। और apiculture आप जान ही गए होंगे, जहाँ भी एपी वर्ड लगा हुआ है वो मधुमक्खी को डिनोट करता है। तो apiculture mean culture of honey bee. Apitoxin मधुमक्खी के डंक में जो टॉक्सिन रहता है, जिसमें फॉर्मिक एसिड बहुत मात्रा में पाया पाया जाता है, उसे हम लोग apitoxin भी कहते हैं। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो दिया था मधुमक्खी को लेके, शायद आपने देखा होगा। उसमें मैंने एक पिक्चर लिया था वो मधुमक्खी के डंक मारने का प्रोसीज्योर को लेके, जब मधुमक्खी मेरे ही कपड़ों पे बैठ गई थी तब, कि वो कैसा स्ट्रक्चर होता है। तो उसमें अधिक जानकारी मैंने उसमें दे दी है और सिलेबस के अकॉर्डिंग वो हमें अभी जानना भी नहीं है, लेकिन फिर भी सिलेबस के अलावा भी इसमें हम काफ़ी इंटरेस्टिंग जानकारी जानेंगे जो हमें आगे बहुत काम आएगी। मैं अगर आप बायो लेकर पढ़ रहे हैं तो आपको वो सब जानकारी बहुत काम आने वाली है। तो यहाँ है कि कितने तरह की मधुमक्खी एक मधुमक्खी के छत्ते में मिलते हैं। मैं मधु का जो छत्ता जिसको बी हाइव कहते हैं हम लोग, उसको उसमें कितने तरह के मधुमक्खी मिलते हैं, तो वो तीन तरह के मिलते हैं। कौन कौन? ये वर्कर, ड्रोन मतलब मेल, और क्वीन मतलब रानी मधुमक्खी जो अंडे देती है, और बाकी सारा जो काम होता है वो वर्कर मधुमक्खी करती है, और ड्रोन का काम है सिर्फ रानी मधुमक्खी से मिलित होना और उसे अंडे देने में मदद करना। तो अब इनका फंक्शन क्या है, थोड़ा तो हमने शुरू कर ही लिया था क्या फंक्शन है। मेल honey bee का जो फंक्शन है वो सिर्फ मेटिंग में मदद करना है, उसको रानी मधुमक्खी से मिलित होना है, और रानी मधुमक्खी का काम है सिर्फ अंडे देना। जो हाइव बाकी वर्कर मधुमक्खी बनाएंगे उसमें जाके सिर्फ अंडा देना ही काम है उनका, मीन रिप्रोडक्शन करना और इनका रेस को बचाए रखने का काम जो है वो रानी मधुमक्खी को है। और रानी मधुमक्खी साइज में सबसे बड़ी भी होती है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा ये रानी मधुमक्खी छत्ते पे है जो वो सबसे बड़ी है आकार में। और रानी मधुमक्खी और ये ड्रोन के पास, पास लेकिन स्टिंग नहीं होता है, स्टिंग होता है सिर्फ वर्कर के पास। और रानी मधुमक्खी के पास जो स्टिंग होता है उससे वो अपने साथियों को स्टिंग कर सकती है, लेकिन कोई एनिमल को नहीं कर सकती, क्योंकि उसको मुड़ा वाला भाग बार्ब नहीं होता है। ओके, आ, और जितना बाकी सारा काम है जो हाइव बनाना, पोलन को कलेक्ट करना, honey बनाना, जो भी अंडा मधुमक्खी ने, रानी मधुमक्खी ने दिया है उसको नरिश करना, प्रोटेक्शन देना, उसको लार्वा होने से उसको फीड कराना, सारा काम वर्कर मधुमक्खी करती है। सच में उस पर दया भी आता है। उसके बाद What is swarming? ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। जैसे कि मधुमक्खी का जो छत्ता है, आ, उसमें मधुमक्खी अंडे देती है, लेकिन अंडे देने से पहले रानी मधुमक्खी कहाँ अपने छत्ते से उड़ के दूर जाती है। और दूर जाने पे एक जगह पे जहाँ पे बहुत सारे मेल्स होते हैं, मेल मधुमक्खी मीन ड्रोन, वहाँ पे वो उनसे मेट करती है। तो एक रानी मधुमक्खी बयालीस से उनहत्तर मेल्स के साथ मेटिंग कर सकती है और जिसमें एक फीमेल हो और ज़्यादा मेल्स हो उसको पॉलीएंड्री कहते हैं। तो मधुमक्खियाँ पॉलीएंड्री होती है और जिसमें अगर एक मेल होगा और बहुत सारी फीमेल होगी उन्हें पॉलीगाइनी कहते हैं। अब जब मेटिंग हो जाता है उसके बाद वो फेरोमे फेरोमोन जो उनका होता है, आपस में कम्युनिकेट करने का जो तरीका होता है, उनके बॉडी से जो स्मेल प्रोड्यूस होता है, जो एक तरह का गैसियस हार्मोन है फेरोमोन, उसकी सहायता से अपने बाकी वर्कर मधुमक्खी से कनेक्ट करती है और वो लोग फिर उड़कर चलते हैं। क्या करने के लिए? एक सूटेबल जगह खोजते हैं जहाँ पे वो लोग फिर से बी हाइव बना सकेंगे। तो फिर वर्कर मधुमक्खी जाकर, वैसे swarming यहाँ पे जो मैंने पिक्चर दिया है देखिए, ये कोई छत्ता नहीं है, जस्ट वो लोग अभी जगह सेलेक्ट करके एक जगह जुट गए हैं बी हाइव बनाने के लिए, इसीलिए इसका कोई शेप अभी दिख नहीं रहा। तुरंत ही ये एक बड़ा सा छत्ता बना लेंगे जिसमें मधुमक्खी, रानी मधुमक्खी अंडे देगी। कितने अंडे? वो एक दिन में दो हज़ार तक अंडे दे सकती है। तो वो काफ़ी बड़ा अपना छत्ते के लिए काफ़ी बड़ा कॉलोनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए बना सकती है। नेक्स्ट, अब ये जो अंडा दे दिए दिया उन्होंने, अब क्या होगा? तो ये जो मधुमक्खी के छत्ते पे ये जो छोटे छोटे सेल्स हैं, इसी को तो हम लोग हनीकॉम्ब बोल रहे हैं, और पूरा एक साथ हाइव। तो ये जो वाइट वाइट है, ये देखिए, ये लार्वा है। अंडे देने के बाद उससे लार्वा हो गया। अंडा बहुत ही छोटा एक स्पॉट की तरह होता है, जैसा मैंने डाल दिया ऐसा स्पॉट की तरह, जो एक एक हनी कॉम में एक एक अंडा रानी मधुमक्खी देती है। और उसके बाद चूज करती है कि किन अंडे को फर्टिलाइज करना है। फर्टिलाइज, यहाँ F A R T L I, fertilized, तो फर्टिलाइज करना है। तो फर्टिलाइज्ड जो एग होंगे वो वर्कर मधुमक्खी और क्वीन मधुमक्खी बन सकती है। और फर्टिलाइज्ड एग में से, और जो फर्टिलाइज नहीं होगा वो मेल मधुमक्खी बनेगा। उसके बाद हाँ, जो कि मैंने वहाँ पे बताया था और लेकिन डिस्क्राइब करना भूल गई, शायद मैं कर देती हूँ अभी। यहाँ जो हैप्लॉइड रहते हैं वो मेल है। हैप्लॉइड मीन जिसमें सिर्फ वन पे वन सेट ऑफ जीन रहता है, और डिप्लॉइड मीन जिसमें टू सेट ऑफ जीन रहता है। जैसे हम लोग डिप्लॉइड organism है, वन सेट ऑफ जीन हमें अपने पिता से मिलता है और वन सेट ऑफ जीन हमें अपनी माता से मिलता है। तो वैसे ही जो मधुमक्खी का अंडा अनफर्टिलाइज रहता है, जिसमें एक सेट ही जीन रहेगा, वो होगा मेल, तो वो हैप्लॉइड रहेंगे और बाकी वर्कर और क्वीन डिप्लॉइड रहेंगे, मीन उसमें टू सेट ऑफ क्रोमोसोम रहेगा। वापस आ जाते हैं हम लोग यहाँ। हाँ, अब फर्टिलाइज्ड एग में भी कौन क्वीन बनेगी और बाकी सारे कौन वर्कर रह जाएँगे, ये चूज किया जाता है रानी के ही द्वारा। और उसके बाद जो चूज किया हुआ लार्वा है उसे सिर्फ Royal jelly ही खिलाया जाता है। इसके बारे में आगे जानते हैं। तो Royal jelly नॉर्मल honey से थोड़ा अलग है, जो कि वर्कर मधुमक्खी बनाती है, जो प्रोटीन रिच होता है, और वो पहले तो तीन दिन तक सारे अंडों को खिलाया जाता है और उसके बाद बाकी अंडों को ये नहीं खिलाया जाता। जो अंडा मधुमक्खी, रानी मधुमक्खी बनने वाला है, बस उसे ही ये Royal jelly खिलाया जाता है। अब देखिए, ये जब अंडा हैच करेगा तब क्या-क्या होगा, इसके स्टेजेस क्या है life cycle का। तो पहला तो एग जो रानी देगी, उसके बाद एग जब हैच करेगा तो वो लार्वा, ये लार्वा और प्यूपा, फिर जब वो कुकून के अंदर रहते हैं और उनका मॉडिफिकेशन होता रहता है तब उन्हें प्यूपा कहते हैं। और उसके बाद एडल्ट, जो फिर से अपना सारा काम करने के लिए तैयार है पूरी तरह से, वो हो गया एडल्ट। अब आते हैं वही Royal jelly में। जब मैंने पहली बार Royal jelly के बारे में जाना था, मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगा था जब मैं स्टूडेंट थी तब। मतलब ये Royal jelly सच में रॉयल रानी को बनाने के लिए ये जेली यूज़ हो रहा है। तो ये कैसे बनता है? ये वर्कर मधुमक्खी जो है वही बनाएगी, क्योंकि उसी के पास वो सिक्रीशन ग्लैंड होता है, हाइपोफैरिंक्स, जो उसके सिर पे होता है, जो कि रानी मधुमक्खी के पास नहीं होता है। तो वो इसको बहुत सारे पोलेंस के साथ मिलाकर स्पेशली तैयार करती है, जिसको Royal jelly कहते हैं। और ये बहुत थोड़े से हनी कॉम में ही रखा जाता है और ये यूज़ किया जाता है एक फर्टिलाइज एग को रानी बनाने के लिए। तो Royal jelly में होता है sixty seven percent water, twelve point five percent protein, eleven percent sugar और फैटी एसिड भी, और एच डी ए भी, मीन हाइड्रोक्सी डिसेनोइक एसिड भी। और इसके अलावा भी इसमें vitamin A, B five, D, E K रहता है। इसके अलावा जो मधुमक्खी का जो नॉर्मल गुण है एंटी माइक्रोबियल और एंटीबायोटिक, ये तो इसमें रहता ही है। इसीलिए मधु का कभी स्पॉइलेज नहीं होता, उनका शेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा है। अगर ठीक से उसे रखा जाए रूम टेम्परेचर में, वो हमेशा के लिए रह जाते हैं।
अब Royal jelly का तो हमने देख लिया है, न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या है, honey का देख लेते हैं जो हम लोग नॉर्मली यूज़ करते हैं। तो <clears throat> एक छत्ते से बहुत ज़्यादा हमें मिलता है honey, मैक्सिमम तो honey ही रहता है और थोड़े से honey कॉम से मिलता है Royal jelly. इसलिए Royal jelly का बहुत ज़्यादा दाम होता है, बहुत ज़्यादा वो महंगा होता है और वो जनरली ड्रग बनाने में ही यूज़ होता है, मीन दवा बनाने में यूज़ होता है। और Royal jelly अल्जाइमर के रोगियों को भी दिया जाता है। हाँ, वापस आ जाते हैं हम लोग न्यूट्रिशन वैल्यू ऑफ honey में। तो क्या है इसका, इसमें कार्बोहाइड्रेट मतलब हंड्रेड ग्राम के अंदर कितना रहेगा, एटी टू ग्राम तो कार्बोहाइड्रेट ही रहता है, मीन शुगर रहता है। उसके अलावा इसमें potassium, sodium, calcium, magnesium, phosphorus, iron, zinc ये सब भी रहता है। फाइबर रहता है बहुत कम पॉइंट टू ग्राम और प्रोटीन रहता है बहुत कम पॉइंट थ्री ग्राम। तो यहीं पे Royal jelly और मधुमक्खी का मेन डिफरेंस है जो कि प्रोटीन का है। उसमें twelve point five percent protein था और यहाँ पॉइंट थ्री ग्राम मीन एकदम नेग्लिजिबल। और विटामिन्स भी यहाँ पे उतने सारे विटामिन्स नहीं है, यहाँ vitamin B two, B three, B five, B six, B nine है, विटामिन सी है और वाटर यहाँ थोड़ा कम है उससे honey में। लेकिन वहाँ तो हमें ए डी ई के मीन वहाँ पे फैट भी था और इस honey में फैट नहीं है, और उस honey में फैट भी था, प्रोटीन भी था और प्रोटीन रिच फूड खिलाने की वजह से वो फर्टिलाइज्ड एग जब एडल्ट होता है तो उसमें वेल डेवलप्ड ओवरी मिलता है और जो कि वर्कर मधुमक्खियों में नहीं मिलता, इसीलिए वर्कर मधुमक्खी अंडे नहीं दे सकती। अब कैसे कल्चर करते हैं मधुमक्खी को, तो दो मेथड है, पहला है ट्रेडिशनल और दूसरा है आर्टिफिशियल। तो ट्रेडिशनल मेथड में कुछ नहीं, बस जो मधुमक मधु इकट्ठा करने वाले लोग होते हैं वो जाते हैं, ढूंढते हैं कि कहाँ पे छत्ता लगा हुआ है और उसे धुएं की मदद से भगाते हैं और खुद खुद को ढक के प्रोटेक्शन लेके वो मधुमक्खी के छत्ते को काट के निकालते हैं, जो हमने देखा है हमारे आसपास उस तरफ, मतलब जो सब अर्बन एरिया है वहाँ तो हमने देखा ही होगा कि कैसे मधुमक्खी का छत्ता काट काट के उससे honey निकाल के बेचते रहते हैं। और दूसरा जो आर्टिफिशियल है अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है वो है बॉक्स मेथड। बॉक्स मेथड में क्या करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक बॉक्स है जिसमें ये लकड़ी का फ्रेम रख दिया गया है और इस लकड़ी के फ्रेम को वो लोग यूज़ करते हैं कि यहाँ पे छत्ता बनाना है। तो फिर ये आर्टिफिशियल मेथड में मधुमक्खी को कैसे पता चलेगा कि मैंने बॉक्स रखा है? मान लो मेरे पास एक गार्डन है और मैंने honey कल्चर करने के लिए बॉक्स रख दिया, तो हन, उसको मधुमक्खी को पता तो नहीं चलेगा ना, तो फिर लेकिन मधुमक्खियों में सेंट लेने की क्षमता, मीन सेंट को पहचानने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। तो इसी को यूज़ करके इस वुडन जो फ्रेम है उसमें थोड़ा सा honey लगा दिया जाता है और जो लोग मधुमक्खी के छत्ते का काम करते हैं उनसे थोड़ा सा रानी मधुमक्खी और थोड़ा सा वर्कर मधुमक्खी यहाँ छोड़ देते हैं। उसके बाद वो लोग ही खुद ही कम्युनिकेट कर लेते हैं। उन लोगों में कम्युनिकेशन के लिए waggle dance, circular dance और फेरोमोन होता है। फेरोमोन के बारे में हम काफ़ी बात कर चुके हैं, ये डांसेस के बारे में आगे करेंगे। तो वो सब करके वो ठीक अपना साथियों को बुला लेते हैं और honey कॉम बनाना शुरू कर देते हैं, हाइव बनाना शुरू कर देते हैं इन लकड़ियों के फ्रेम में। और इसे ढक के रखा जा सकता है, इसमें ढकना होता है, ढक के रखा जा सकता है और इसका देखभाल आराम से किया जा सकता है। और जब ये पूरा छत्ता बना लेते हैं तब इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो आर्टिफिशियल मेथड में सबसे अच्छी बात है कि इसका क्वालिटी कंट्रोल कर सकते हैं कि किन फूलों के पोलन से ये मधु बनाएगा। आसपास के बगीचे में अगर आप वैसा ही फूल लगा के रखेंगे तो किसी को ज़्यादा मेहनत करना नहीं है। अगर सामने ही अगर मधुमक्खी को फूल मिलेगा तो उसी से वो पोलन कलेक्ट करके लाएगी, वो कभी भी दूर दूर नहीं जाएगी। तो ऐसे करके क्वालिटी कंट्रोल किया जाता है। और जो जंगली मधुमक्खी के छत्ते से मधु कलेक्ट किया जाता है, कभी-कभी वो जहरीला भी निकलता है, क्योंकि कुछ-कुछ पॉइजनस प्लांट का भी पोलन वो लोग honey में डाल देते हैं। तो honey में नेचुरल honey जो तैयार कर तैयार होता है उसे पहचानने का वही तरीका है कि अगर माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो बहुत सारे पोलन हमें दिखेंगे honey में, और आर्टिफिशियल जो चीनी से तैयार कर देते हैं और फ्लेवर डाल देते हैं उसमें कोई भी पोलन नहीं मिलता है। पोलन मीन पुमंग, पुमंग का वो जो येलो येलो पार्ट, पराग जाके बोला है। ओके, इसके अलावा भी मतलब मधु तो मिलता ही है, उसके अलावा भी क्या-क्या मिलता है इससे honey bee से, तो वो मिलता है वैक्स। वैक्स में इससे पता है हमें कैंडल्स बनते हैं, कॉस्मेटिक्स बनते हैं, साबुन बनाने के इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, और फर्नीचर के पॉलिशिंग मटेरियल में भी वैक्स होता है। और Royal jelly ड्रग के हिसाब से यूज़ होता है, हम लोग जान चुके हैं। बी ब्रेड, अब ये एक अनोखा चीज़ है कि पोलेन और जो मधुमक्खियों का एंजाइम जो सिक्रीशन में वो निकालते हैं वो मिला के वो लोग एक सॉलिड फूड बनाते हैं, ब्रेड बोलते हैं जिसको, जिसको वो वर्कर मधुमक्खी खाती है जो Royal jelly बनाती है। मीन हर चीज़ के लिए इन लोगों के लिए स्पेसिफिक मेथड है, मतलब जितना इनके बारे में जानो उतना फैसिनेटेड हो जाते हैं।
तो ये उनके लिए रहता है जो Royal jelly प्रोड्यूस करते हैं। उसके बाद bee brood. Bee brood mean जो एग, लार्वा, प्यूपा, इसको सबको एक साथ बी ब्रूड बोलते हैं। और बहुत सारे countries like Mexico, Indonesia, China, Egypt, Thailand, Africa, ये लोग उसको पका कर खाते हैं डिफरेंट डिफरेंट कुलिनरी में। तो ये तो हो गया इसका यूजेस। उसके अलावा भी है प्रोपोलिस। प्रोपोलिस जो है वो पेड़ों के रस और मधुमक्खी का जो एंजाइम सिक्रीशन है उसको मिलाकर वो एक स्पेशल चीज़ बनाते हैं जिससे वो अपने हाइव में जहाँ भी लीक होता रहता है या सील करने के लिए उसको यूज़ करते हैं। इतना छोटा सा प्राणी है लेकिन उनके पास सारा मैकेनिज्म है। तो वो भी मेडिसिनल वैल्यू रखता है और टिंचर बनाने में, मतलब लिक्विड बहुत कम मात्रा में यूज़ जो हो उसे टिंचर कहते हैं। वो टिंचर बनाने में यूज़ होता है जो हमें सर्दी लगने पे या फ्लू लगने पे, खांसी होने पे यूज़ होता है। ओके, अब बी का जो मेन एनिमी है वो है ग्रीन बी ईटर। ये इतना सुंदर है देखने में, लेकिन ये मधुमक्खी को पकड़ पकड़ के खाता रहता है और उनका जनरेशन कम करता है। अब इसके अलावा अब जो हम लोग जानने वाले हैं वो काफ़ी काफ़ी इंटरेस्टिंग है मधुमक्खी के बारे में। क्लास एट का सिलेबस हमने कंप्लीट कर लिया है इससे पहले। अब ये जो है ये net में आने वाले क्वेश्चंस का है, net सेट में आते हैं ये life science कि orientation flight किसे कहते हैं। जब वर्कर बी सिक्रीशन प्रोड्यूस करना बंद हो जाता है, उनका जो जो ग्लैंड है वो एट्रोफी हो जाता है, एट्रोफिक हो जाता है, मतलब थोड़ा छोटा हो जाता है, उतना सिक्रीट नहीं कर पाता, तब वो लोग सिर्फ हाइव बनाते रहते हैं, honey कॉम बनाते रहते हैं, तभी वो लोग और जेली और honey नहीं बनाते हैं। उसके बाद जब वो honey कॉम भी बनाने में असमर्थ होते हैं तो सिर्फ वो जाते हैं पोलन कलेक्ट करके लाते हैं और हाइव को गार्ड करते हैं, उनके नेस्ट को गार्ड करते हैं। और उसके बाद भी जब वो लोग थोड़ा और ओल्ड हो जाते हैं और कोई काम वो लोग नहीं कर पाते, तब वो लोग वो नेस्ट छोड़ के चले जाते हैं। तो ये जो छोड़ के चले जाना वाला उड़ना है उसे ही कहते हैं orientation flight. और इसके बाद ये लोग रहते हैं अकेले और उसके बाद इवेंचुअली दे डाई जब उसका उम्र पूरा हो जाता है। तो इसे ही कहते हैं हम लोग orientation flight, मतलब वो लोग बोझ बन के नहीं रहते, हो गया काम, अब कोई काम के हम नहीं है, तब वो छत्ता छोड़ देते हैं।
उसके अलावा जो हम बोल रहे थे कि ये बहुत तरह से कम्युनिकेशन कर सकते हैं एक साथ, तो वो फेरोमोन से सेंट के थ्रू से करते हैं और वो लोग, ये लोग स्पेशल डांस करते हैं। पहला है waggle dance. अगर एक मधुमक्खी गया और उसने देखा कि सामने ही कहीं पोलन सोर्स है या कोई फूड सोर्स है, कहीं मीठा चीज़ है, तो वहाँ से कलेक्ट करके लाना है सारा कुछ, तो आकर कैसे बताएंगे। तो ये लोग जब सामने फूड सोर्स है तो आएंगे, ऐसे वाइब्रेट करेंगे और उसके बाद ऐसे वापस आएंगे, वाइब्रेट करेंगे, फिर वापस आएंगे, वाइब्रेट करेंगे। तो इसको बोलते हैं waggle dance. और जब फूड सोर्स बहुत दूर है तब ये लोग आएंगे और सर्कुलर मोशन में ऐसे घूमना शुरू करेंगे, सर्कुलर मोशन में। तो मतलब उसका फूड सोर्स दूर है और वो लोग स्पेसिफिक वे में घूम के बताएंगे कि किस एंगल में जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है। तो मतलब बहुत बुद्धिमान होते हैं ये लोग। तो फ्यूचर पर्सपेक्टिव क्या है honey का मेडिसिनल प्रॉपर्टी के बारे में इसमें हम मैंने नहीं डाला है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबा हो जा रहा था और वीडियो के बीच बीच में जहाँ मैंने सक जहाँ मुझसे हुआ मैंने बताया कहाँ कहाँ इसका यूज़ होता है। कफ और कोल्ड में तो ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता ही है। और आपको अगर चाहिए तो मैं इसके लिए वीडियो बाद में बना दूँगी जो कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ ऑफ honey के ऊपर होगा सिर्फ। लेकिन इसमें सिर्फ honey bee और honey के बारे में कॉम्पैक्ट इंफॉर्मेशन था। तो फ्यूचर पर्सपेक्टिव में सबसे इंटरेस्टिंग बात जो है वो कहाँ काफ़ी सारी फिल्म के डायलॉग्स में भी आपको मिलेंगे कि अगर मधुमक्खी ख़त्म हो गई, मीन एक्सटिंक्ट हो गई, तो ह्यूमंस के पास सिर्फ चार साल है अर्थ में। तो इससे बहुत सारे साइंटिस्ट और मैं भी थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्ट करूँगी क्योंकि सिर्फ honey bee ही नहीं है ऐसा जो पॉलिनेशन करने में सहायता करता है पौधों को। Even sixty percent of the food जो हम लोग यूज़ करते हैं वो तो या तो हवा के माध्यम से या तो खुद ही पॉलिनेशन करने के में सक्षम होते हैं। तो ऐसा नहीं होगा। हाँ, कुछ जो पौधे हैं जो honey bee पे ही डिपेंडेंट है वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे ज़रूर, लेकिन खाना ही ख़त्म हो जाएगा ऐसा नहीं है। और इस पर्सपेक्टिव में है जहाँ पे जैसे कि यूनिसेक्सुअल फ्लावर होता है जो प्लांट में, जैसे कि क्यूकरबीटा फैमिली का कुम्हड़ा हो गया, खीरा हो गया, कद्दू हो गया, ये सब जब फसल कम होने लगता है तो किसान अपने खेत के आसपास मधुमक्खी के छत्ते लगवाते हैं वैसे ही बॉक्स में, तो उनके फसल इंक्रीज होती है क्योंकि वो पॉलिनेशन में हेल्प करता है। और अभी तो ये बॉक्स honey जो बी कीपिंग है वो बहुत ही पॉपुलर हो गया है, जिसके पास भी थोड़ा ज़मीन थोड़ा बगीचा है वो कर रहे हैं।
और इसमें तो कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं लगता है, नेग्लिजिबल इन्वेस्टमेंट लगता है। इवन हमारे गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट बोलो सेंट्रल बोलो, बहुत सारे वर्कशॉप कराए जाते हैं इसके लिए और आत्मनिर्भर बनने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया जाता है। और क्या-क्या कंट्रोल मेजर रखने चाहिए वो सारा कुछ उसमें ट्रेनिंग में बताते हैं। और हमारी यूनिवर्सिटी विद्यासागर यूनिवर्सिटी में भी कुछ दिन पहले ये एक बी कीपिंग वर्कशॉप हुआ था, मैंने भी उसको अटेंड किया था। तो बहुत ही अच्छा है ये। और लास्ट वाला जो है ऑर्गेनिक फेंसिंग, ये जो है ये न्यू कॉन्सेप्ट है, अभी नहीं अप्लाइड हुआ है, लेकिन ये प्रपोजल के थ्रू पे है। मेरा एक फ्रेंड है संदीप करण, वो भी एजुकेशन डिपार्टमेंट में है, वो झाड़ग्राम की तरफ काम करता है। वहाँ पे हाथी का बहुत अत्याचार है, तो जब भी लोग सोए रहते हैं या कुछ, और हाथी अपने खाने के तलाश में आता है और ऐसा बहुत सारी दुर्घटनाएँ हो जाती है जहाँ हाथी से कुचले जाते हैं लोग। तो ऑर्गेनिक फेंसिंग का मतलब है कि बाउंड्री में अगर ऐसा ही बॉक्सेस में बी रखा जाए तो हाथी से चोट लगते साथ बी निकलेंगे इरिटेट होके और वो हाथी को भगा देंगे। तो ये एक कॉन्सेप्ट है, मे बी ये काम कर जाए, अगर एक्सपेरिमेंट इसका सक्सेसफुल होता है तो काम हो जाए इस पर। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।